नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज की इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम बताने वाले हैं 2019 से 22 सेशन के पार्ट टू के एडमिशन के लिए जो भी स्टूडेंट जो है ये सवाल पूछ रहे हैं कि पार्ट टू के एडमिशन में क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, कितनी फ़ीस लग जाएंगी, आप जो है इसके बारे में जानकारी हमें दीजिए। आप लोग को हम सबसे पहले तो बता देना चाहते हैं, हर एक कॉलेज अपने कन्वीनियंस के अनुसार जो है अपने अपने समय पे जो है एडमिशन्स लेती है। bihar university muzaffarpur के मैक्सिमम कॉलेजेस जो हैं आपके एडमिशन्स तभी लेती है जब परीक्षा फॉर्म भरा जाता है। कुछ ऐसे एडवांस कॉलेजेस हैं जो कि पहले ही एडमिशन फॉर्म भरवा लेती है, आप लोग का एडमिशन करा लेती है, और इसके बाद जो आपका जब भी कभी परीक्षा फॉर्म भराया जाता है तो परीक्षा फॉर्म भरने के बाद जो आपको सिर्फ आपका हार्ड कॉपी जो है जाके सबमिट करना रहता है आपको अपने कॉलेज में। लेकिन बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जो कि छात्रों को परेशान नहीं करते हुए जो है जब परीक्षा फॉर्म भराता है तो साथ ही साथ हार्ड कॉपी और एडमिशन दोनों एक ही साथ लेती है। फिलहाल आप जो ये नोटिस देख रहे हैं जिसमें कि लिखा हुआ है कॉमर्स वालों के लिए स्पेशली पार्ट टू सत्र 2019 से 21 के छात्र एवं छात्राओं को सूचित किया जाता है कि वे दिनांक 24/1/2022 से 29/1/2022 तक जो है पार्ट टू के लिए नामांकन फॉर्म लिए जाएंगे। मतलब आपके पार्ट टू के एडमिशन्स कराए जाएंगे। फिलहाल ये कॉमर्स सेक्शन का बताया गया है। हालांकि ये जो नोटिस है ये एलएस कॉलेज का है। इसमें आपको ये पता चल जाए कि मैक्सिमम आपको कितना फ़ी जो है लगने वाला है और कैटेगरी वाइज जो है आपकी फ़ी भी लगते हैं। तो मैक्स टू मैक्स कितना फ़ी लगेगा ये आपको जानकारी इस वीडियो से पता चल जाएगा। आपका कोई भी कॉलेज हो, इतने से ज़्यादा आपका फ़ी जाने वाला ऊपर नहीं है, मतलब इससे कम ही रहेगा, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। पहले जो है पूरी बात समझ लेते हैं। समय दिया गया है साढ़े दस बजे से लेकर के दो बजे तक का। आप जो है इतने से इतने के बीच जा कर के ऑफलाइन के माध्यम से फॉर्म प्राप्त करेंगे और फॉर्म भरने के बाद जो है सबमिट करेंगे। इसके लिए जो है अलग अलग समय भी रखा गया है। कोरोना के जो है गाइडलाइंस को फॉलो किए जा रहे हैं, मतलब कोरोना वायरस स्प्रेड ना हो इसके लिए जो है गाइडलाइंस भी फॉलो किए जा रहे हैं। ये नोटिस एलएस कॉलेज का है। इसके बाद जो है सबसे पहले जो डॉक्यूमेंट आपका लगना है, पार्ट वन का जो एडमिट कार्ड आपको मिला होगा उसका एक छाया प्रति आपको लगने वाला है। साथ ही साथ पार्ट वन का मार्कशीट आपको लगने वाला है, उसकी छाया प्रति आपको निकाल करके देनी हो, यानी कि फोटो कॉपी आपको लगा करके जमा करना रहेगा। दूसरे में यहाँ पे बताया कि आधार कार्ड का एक छाया प्रति यानी कि photocopy, S C S T E B C छात्र का जातीय प्रमाण पत्र एक छाया प्रति अगर कोई है तो। उसके बाद रजिस्ट्रेशन पत्र का एक छाया प्रति यानी कि रजिस्ट्रेशन स्लिप जो आपको मिला होगा उसका एक छाया प्रति। उसके बाद जैसा कि यहाँ पे बता दिया गया कि रोल नंबर पाँचवें ऑप्शन पे यहाँ पे दिया जा रहा है कि रोल नंबर एक से लेके छिहत्तर दिनांक चौबीस एक दो हज़ार बाईस को जाएंगे अपने कॉलेज में। छठवें पॉइंट पे यहाँ पे बोला है रोल नंबर सतहत्तर से लेके एक सौ बावन तक जो है दिनांक पच्चीस तारीख को जाएंगे। तो यहाँ पे सिर्फ रोल नंबर को स्पेसिफिकली बता दिया गया कि इतने से इतने रोल नंबर के स्टूडेंट जो है इस इस डेट को जो है जाएंगे अपना नामांकन लेने के लिए। और जो भी एक्स स्टूडेंट है एलएस कॉलेज के उन सभी को जो है उनतीस तारीख को जाना रहेगा और अपना नामांकन कराना रहेगा पार्ट टू के लिए। अब आपका जो भी कॉलेज होगा, ठीक है, वहाँ पे हो सकता है कि ऑनलाइन के माध्यम से फॉर्म भरा जाए, लेकिन आपका ऑनलाइन के माध्यम से फॉर्म तब भरा जाएगा जब आपका परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा यूनिवर्सिटी के तरफ से। तो आप लोग जो है परेशान नहीं होंगे। यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट का मोड भी बताया गया कि गूगल पे भी चलेगा, फ़ोन पे भी चलेगा। एलएस कॉलेज कॉमर्स डिपार्टमेंट अकाउंट नंबर भी दिया हुआ है, आईएफएससी कोड भी दिया हुआ है। ऑनलाइन पेमेंट का एक छाया प्रति जो है डिपार्टमेंट में जमा करना होगा। Department of commerce fee structure जो बताया गया है कितना रहेगा, तो जनरल वालों को जो है चार हज़ार रुपये लग रहे हैं, एससी और एसटी ईबीसी वाले और गर्ल्स को जो है लग रहे हैं अड़तीस सौ पचास रुपये। ठीक है, यहाँ पे जनरल में जो बॉयज़ की स्टूडेंट होंगे उनको चार हज़ार लगने वाला है और यहाँ पे जो है S C S T E B C और गर्ल्स का कैटेगरी जो है यहाँ पे बांटते हुए बताया कि अड़तीस सौ पचास रुपये लगेंगे। यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजिंग है, जो एल एस कॉलेज के स्टूडेंट होंगे वो अपना जो है अपने डिपार्टमेंट से समझ लेंगे। अब हम आपको बता देते हैं आपका जो पार्ट टू का फ़ीस होगा, एडमिशन का जो फ़ीस होगा वो आपका चार हज़ार से ज़्यादा नहीं जाएगा, चार हज़ार से कम ही रहेगा। ये आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितना फ़ीस जो है चार्ज करती है। कुछ ऐसे प्राइवेट कॉलेज है जो कि पैंतालीस पैंतालीस सौ रुपये तक लेती हैं, यानी कि चार हज़ार पाँच सौ रुपये तक जो फ़ी जो है चार्ज करती है। तो ये तो कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन अगर आपकी गवर्नमेंट कॉलेज है तो आपका फ़ी चार हज़ार से ऊपर नहीं जाने वाला। हालांकि एल एस कॉलेज जो है ये ग्रुप ए की कॉलेज है, नैक ग्रुप ए की कॉलेज है, इसलिए जो है चार हज़ार फ़ी है इनका। इनका जो है कुछ ज़्यादा ही एडवांस चार्जेस रहता है। बाकी सारे ग्रुप बी के कॉलेजेस हैं तो उन सभी कॉलेज में जो है फ़ी कम लगता है, तो इसलिए आप लोग जो है ज़्यादा घबराएंगे नहीं। चार हज़ार रुपये तक जो है आपको आपके जो है पार्ट टू के लिए जो फ़ी लग सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। इसके बाद जो जब परीक्षा फॉर्म भराएगा तो उस टाइम भी आपको आठ सौ से नौ सौ रुपये तक परीक्षा फॉर्म में लगने वाले हैं। ये जानकारी देना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि कुछ ही समय बाद, मतलब अगले आगामी महीने में आपका जो है परीक्षा फॉर्म भी भरा जाएगा। आप लोग परेशान नहीं होंगे। अगर आपका अभी भी एडमिशन छूट जाता है तो जब भी कभी परीक्षा फॉर्म भराएगा उस टाइम भी आपका एडमिशन लिया जा सकता है आपके कॉलेज में, इसलिए जो आप लोग परेशान नहीं होंगे। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर।